Hi everyone, my name is shivanshbhasin, welcome back to this channel. So guys, हम लोगों ने फ्राइडे के सेशन में देखा था कि Nifty ने एक बहुत अच्छी फॉल दी थी, ऑलमोस्ट अपना ऑल टाइम हाई क्रिएट करा एंड आफ्टर that 400 points की फॉल हमें देखने को मिली। सेंसेक्स ऑलमोस्ट 1000 पॉइंट्स तक फॉल कर गया था। क्या रीजंस थे, क्या मार्केट दोबारा एक फॉल कर सकती है मंडे के ट्रेडिंग सेशन के अंदर या मार्केट में एक रिकवरी आ सकती है, और अब जो करंट एक्सपायरी आ रहा है उस करंट एक्सपायरी में मार्केट का क्या सिनेरियो रह सकता है, हम सारी बातें करेंगे आज की इस वीडियो के अंदर। हम ये भी देखेंगे कि कौन से Stocks हैं जो हमें इस मार्केट के अंदर एज अ स्विंग ट्रेडिंग या लॉन्ग टर्म अपॉर्चुनिटीज दे सकते हैं और इंट्राडे अपॉर्चुनिटीज दे सकते हैं। वो सारी डिस्कशन होगी आज की इस वीडियो के अंदर। तो चलते हैं अपने ट्रेडिंग सेटअप के अंदर और देखते हैं कि किस तरीके से मार्केट का सिनेरियो हमें देखने को मिल रहा है। ओके, सो हम लोग अपने ट्रेडिंग सेटअप की तरफ आ चुके हैं एंड सबसे पहले हम लोगों ने Nifty को स्टडी करते हैं। सो Nifty पे, uh, as you can see it here, हम लोगों ने डिसाइड करा था कि मोस्ट प्रोबेबली Nifty यहाँ से बाउंस जो करेगी वो यहाँ तक जा सकती है और जैसे ही इसका ब्रेकआउट होगा तो एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न का ब्रेकआउट होगा and after that market Nifty इस लेवल को टेस्ट कर सकती है। बट क्या हुआ, Nifty ने एग्जैक्टली इस लेवल को टेस्ट करा, उसके बाद से एक सेलिंग प्रेशर जो जिस तेजी से आना शुरू करी, ऑलमोस्ट हम लोगों को 400 पॉइंट का एक फॉल देखने को मिला। अभी जो फॉल आया है उस पर क्या हुआ, जो प्रीवियस एक स्विंग लो था जहां से मार्केट ने एक पुल बैक दिया था, वो लो भी बहुत एक्सट्रीम लेवल पे ब्रेक डाउन करा है, ठीक है। अब ये जो मूव आई है, देखिए सबसे पहले तो एफ आई आई ने अच्छी खासी सेलिंग करी, ऑलमोस्ट 900 करोड़ प्लस तो कैश मार्केट के अंदर सेलिंग करी है। इसके अलावा उन्होंने फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट पे भी हैवी शॉर्ट पोजीशन बनाई है, वो भी मैं आपको सेंसिबल में ऑप्शन के डाटा पे दिखा दूंगा। इसके अलावा आप लोगों ने देखा होगा कि फेड ने इंटरेस्ट रेट्स भी कम नहीं करे। अगर अब वो इंटरेस्ट रेट्स उन्होंने कम नहीं करे because inflation अभी भी उधर बढ़ा हुआ है, अनएम्प्लॉयमेंट रेट अभी भी बढ़ा हुआ है, जिसकी वजह से उन लोगों ने फेड्स ने रेट कम नहीं करे, ठीक है। एंड वो एक अनसर्टेनिटी लेकर आता है, तो डेफिनेटली वो, अ, एफ आई आई जो होते हैं वो मार्केट के अंदर ज़्यादा पैसा नहीं लगाते उस समय। तो I think ये दो मेन रीज़न है और एक प्रॉफिट बुकिंग भी हो सकता है क्योंकि मेजोरिटी लोगों को यहाँ पर एक प्रॉफिट बुकिंग का ऑप्शन नहीं मिला होगा, तो जब वो यहाँ पर गया होगा दोबारा तो मेजोरिटी लोगों ने यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग करने के लिए सोची ज़रूर होगी, ठीक है। अब वो देखना है या जो वो प्रॉफिट बुकिंग हुई है क्या वो न्यू बाइंग के अंदर कन्वर्ट होती है या नहीं होती है, या ये जो सेलिंग प्रेशर है ये दोबारा कंटिन्यू ट्रेंड में चलता है। तो उसके लिए कुछ हम लोग फैक्टर्स को स्टडी करेंगे, बट एक जो मेन फैक्टर होगा वो होगा कल की मार्केट को स्टडी करना, क्योंकि कल की मार्केट में जो बायर्स और सेलर्स का जो बिहेवियर होगा, जो कैंडल स्टिक्स बनेंगी ऑन अ, uh, 5 मिनट्स और 3 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे, जिस, जिस तरीके से कैंडल स्टिक्स डेवलप होंगी वो हमें स्ट्रक्चर बताएगा कि उन लोगों का बिहेवियर क्या है, ऑन अ बाइंग साइड है और ऑन अ सेलिंग साइड है। और वो जो कल की क्लोजिंग होगी वो डिसाइड करेगी मार्केट का ट्रेंड किस तरफ बन सकता है आने वाले टाइम पे। क्या ये एज अ प्रॉफिट बुकिंग थी और नीचे लोग लोअर लेवल्स पे बाइंग दोबारा कर रहे हैं, या ये जो प्रॉफिट बुकिंग थी अब नए सेलर्स भी एंटर होना स्टार्ट हो रहे हैं। तो वो चीज़ हमें कल की क्लोजिंग अच्छे तरीके से बता सकती है, ठीक है। बट चलो अभी जो फैक्टर्स हमारे सामने हैं एक बार उनको स्टडी करते हैं।
अब यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि यहाँ पर ना एक गैप है, जो एक गैप अभी तक फिल नहीं हुआ है। अब यहाँ पर डेफिनेटली एक ब्रेकडाउन आ गया है, तो मैं इस ब्रेकडाउन को इस लेवल तक लेकर आ जाता हूँ। अब मोस्ट प्रोबेबली क्या हो सकता है कि जब ये एक फॉल आया तो एक पुल बैक डेफिनेटली आ सकता है। वो एक पुल बैक आएगा, वो pull back as a gap up opening के थ्रू आ सकता है, most probably gap up opening के थ्रू भी आ सकता है, क्योंकि I think US market भी पॉजिटिव थी, ठीक है, एंड गैप अप ओपनिंग के थ्रू आ सकता है और इसी लेवल को टेस्ट करके मार्केट एक बार दोबारा नीचे की ट्रेंड को कंटिन्यू कर सकता है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर एक बार फिबोनाची लेकर चलता हूँ from this top to this bottom, तो 50% के आसपास तो ये लेवल निकल के ही आ रहा है जिस लेवल से इसने स्विंग ब्रेक करा था, ठीक है। तो अगर कल गैप अप होता है, गैप अप होने के 5 मिनट्स के टाइम फ्रेम के अंदर ही हम लोग देखते हैं कि मार्केट ने इस लेवल को टेस्ट करा और एक 5 मिनट्स में एक बियरिश कैंडल बनती है। So there might be a chance कि ये पर्टिकुलर लो तक तो इजीली आ सकता है। ऑलमोस्ट हम लोगों को 150 पॉइंट्स दोबारा निफ्टी प्रोवाइड करवा सकता है। इसको ब्रेक करे ना करे वो पूरे सेशन पे डिपेंड करेगा, बट क्या इस लेवल तक दोबारा आ सकता है, एक डबल बॉटम स्ट्रक्चर भी बना सकता है, तो there might be a chance. तो ऑलमोस्ट अगर इस लेवल से 5 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे हमें एक बियरिश कैंडल भी दिखती है, we can definitely play a short position और हम इन लोअर लेवल्स पे एग्जैक्टली इस बॉटम पे नहीं, इससे थोड़ा ऊपर हम लोग अपने लेवल्स को मार्क कर सकते हैं for a selling purpose target के लिए, ठीक है। और let's say कि अगर एक गैप डाउन ओपनिंग ही देखने को मिलती है, अगर गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिलती है और 5 मिनट्स के लिए हम लोग डेफिनेटली फिर वेट करेंगे। अगर वो 5 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे गैप अप ओपनिंग पे रिकवरी आना स्टार्ट हो जाती है, गैप अप हुआ और वो वही कैंडल उसकी रिकवरी कर रही है और ना 5 मिनट्स टाइम फ्रेम, then हम लोग पेशेंसली वेट करेंगे। जिस लेवल से वो गैप अप को कवर करेगा, गैप फिल कर देगा और वहां पर कोई बियरिश कैंडल बनती है तो हम दोबारा शॉर्ट बना सकते हैं, क्योंकि अगर वहां पर gap up gap down opening होती है तो मेजोरिटी ऑफ the लोगों ने सेलिंग पोजीशन भी बना के गए हैं। That doesn't that means कि वो लोग प्रॉफिट बुकिंग तो करके गए हैं बट एक्स्ट्रा सेलिंग पोजीशन भी बना के गए हैं। तो जब वो गैप फिल हो रहा होगा तो वहां पर और सेलिंग एंट्रीज आ सकती है नहीं, तो वहां पर भी सेलिंग अपॉर्चुनिटी आ सकती है। तो दोनों केस में हमें शॉर्ट पे जाना है, ठीक है। अब फॉर एग्जाम्पल इसी के आसपास खुलता है ना, इस लेवल को टेस्ट करता है ना, इस लेवल के नीचे जाता है, तो हमें क्या ऑप्शन लेकर चलना है? तो हम लोग अभी पेशेंसली वेट करेंगे, क्योंकि मार्केट में कल दो टाइप ऑफ सिनेरियो हो सकते हैं। 12 बजे, 1 बजे, 1:30 बजे तक मार्केट एक ट्रेंड को फॉलो कर सकता है, that can be sideways, bearish और अप ट्रेंड, ठीक है। और उसके बाद वो ट्रेंड ड्रास्टिकली चेंज भी हो सकता है, ठीक है। अगर कल मार्केट 1:30 बजे तक बुलिश है तो उसके बाद एक गिरावट भी आ सकती है, अगर गिरी हुई है तो मार्केट और ज्यादा तेजी से गिर भी सकती है, ये बात याद रखिएगा। अगर मार्केट गिरी हुई है और अगर उस बीच पे अगर हम लोगों ने देखा कि सेंसिबल पे मल्टी स्ट्राइक ओपन इंटरेस्ट के अंदर कुछ चेंज हमें देखने को मिल रहा है, नए पुट राइटर्स एंट्री कर रहे हैं और कॉल राइटर्स की अनवाइंडिंग हो रही है, तो डेफिनेटली एक मोमेंटम ऊपर की साइड आ सकता है डेढ़ बजे के बाद। बट अदरवाइज हमें लगता है कि मार्केट में और तेजी से सेलिंग प्रेशर भी आ सकता है। बट वो हमें कैसे पता चलेगा? अगर हम लोग सेंसिबल में मल्टी स्ट्राइक ओपन इंटरेस्ट पे जाके स्टडी करें कि पर्टिकुलर दोनों स्ट्राइक प्राइस पे क्या हम लोगों को इंटरसेक्शन देखने को मिल रहा है या अनवाइंडिंग हो रही है या नई पोजीशंस एड ऑन हो रही है या नहीं हो रही है, वो लाइव मार्केट पे हमें इजीली हर पांच मिनट पे देखने को मिल जाता है। ठीक है, सो, uh, मैं ये टारगेट मान के चल रहा हूं अगर आता है। क्यों मैं ये टारगेट्स मान के चल रहा हूं? Let me make a Fibonacci retracement from this bottom to this top, और एग्जैक्टली 61% आ रहा है। और ये हम लोगों ने जो लॉन्ग रेंज की एक ट्रेंड लाइन बना रखी है जो मल्टीपल बॉटम्स को कनेक्ट कर रही है, ये बॉटम की ट्रेंड लाइन भी इसी लेवल के आसपास टेस्ट करती है। तो ऑलमोस्ट 22,100 से 22,150 के लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं अगर एक फॉल आता है, और वहां से एक रिकवरी डेफिनेटली आ सकती है। अगर नई भी रिकवरी आती है और आफ्टर अ फॉल अगर इस ट्रेंड लाइन को ऊपर की तरफ ब्रेक भी करता है तो भी एक नई एंट्री बना सकते हैं एट this point. आप देख रहे हैं जिस तरीके से ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन हुआ, बट जैसी मोमेंटम पे ऊपर जाके ग्रीन कैंडल के साथ क्लोज करी, एक अच्छी मोमेंटम हमें देखने को मिली। So this might be a possible कि ये दिख सकता है। एक बार ओपन इंटरेस्ट की स्टडी कर लेते हैं, ओपन इंटरेस्ट चेंज को देखते हैं। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो रेड कलर की कैंडल है वो हमें बताती है कि कॉल का ओपन इंटरेस्ट का चेंज क्या हुआ उस दिन में, एंड जो ग्रीन कलर की है वो बताती है पुट का क्या हुआ। अगर पुट का ज्यादा है तो हमें पता होता है कि एक सपोर्ट बेस बना हुआ है नीचे की तरफ, और अगर रेड कलर की कैंडल ज्यादा तो that means ऊपर हेवी रेजिस्टेंस है जिसे ब्रेक करना बहुत मुश्किल होगा। ठीक है, सो आप देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट 22,500 पे आज की क्लोजिंग है निफ्टी की स्पॉट प्राइस की 22,475, तो 22,500 पे ऑलमोस्ट 33 लाख का कॉल का ओपन इंटरेस्ट का चेंज बैठा हुआ है। कॉल राइटर्स एक्टिव है जिन्होंने पोजीशन बनाई है। ठीक है, so this might be a chance कि एक्टिव कॉल राइटर्स की पोजीशन 33 लाख की ऐड हुई है, इसे ब्रेक करना मुश्किल हो सकता है। और पुट राइटर्स ने ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट जस्ट 8 टू 9 लाख का नया उन्होंने बनाया है। इसके अलावा अगर हम लोग आगे बढ़ते रहेंगे तो 22,600 के अंदर तो पुट राइटर्स ने अनवाइंडिंग कर लिया, पुट अनवाइंडिंग हमें देखने को मिली है। That mean जो वो लोग बेस बना के चल रहे थे वो बेस ही उन लोगों ने एग्जिट कर दिया। ठीक है, और वो लोग आगे की तरफ शिफ्ट भी नहीं कर रहे हैं। आप देख सकते हो अगर वो आगे की तरफ शिफ्ट करने की कोशिश करते तो डेफिनेटली हमें इस पे एक स्पाइक देखने को मिलती जो हमें देखने को नहीं मिली है। ठीक है, तो this might be a chance कि ऊपर एक हर्डल डेफिनेटली बिल्डअप हो रहा है। अगर वो ऊपर हर्डल बिल्डअप हो रहा है तो एक पुल बैक पे या हम लोग एक सेलिंग प्रेशर डेफिनेटली बना सकते हैं, ठीक है। अ, इसके अलावा अगर मैं आप लोगों को एक बार एफ I S का भी डाटा दिखा देता हूँ, ठीक है। तो एफ I S के डाटा पे आप लोग यहाँ देख सकते हैं कि एफ I S पे इंडेक्स पे फ्यूचर में स्ट्रॉन्ग बियरिशनेस आप देख सकते हैं, यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन अच्छी खासी बनाई गई है, ठीक है। इंडेक्स, अ, ऑप्शंस के अंदर इंडिसाइसिव है, इंडिसाइसिव पे भी आप चेक कर सकते हैं क्यों है इंडिसाइसिव, कि ऑलमोस्ट यही वाली पोजीशंस जो मैंने आपको ऑटोमेटिकली अभी दिखाई थी, ठीक है। अ, आफ्टर that आप देख सकते हैं कि प्रो में I don't think ये प्रो एंड ये क्लाइंट्स का क्या है, बट ऑलमोस्ट हम लोगों को अगर सिर्फ इस डाटा को इंटरप्रेट करना हो तो हमें एक बियरिश सिग्नल ही देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये एफ I का डाटा हम लोगों को सजेस्ट कर रहा है। अब एक बार बात करते हैं बैंक Nifty की, ठीक है। सो बैंक Nifty के अंदर, अ, हम लोगों ने जो डिस्कशन करी थी वो डिस्कशन ये थी कि अगर बैंक Nifty इस रेंज को टेस्ट करता है, ठीक है, और इस रेंज से हम लोगों को एक मोमेंटम आना स्टार्ट करती है, तो हम एक बाइंग अपॉर्चुनिटी डेफिनेटली लेकर चलेंगे। बट हुआ क्या, बैंक Nifty नीचे आया, Nifty ने एक ब्रेकडाउन दिया अपने प्रीवियस स्विंग लो का, एंड आफ्टर that हम लोगों को एक मेजर फॉल Nifty के अंदर आते हुए देखने को मिला। बैंक Nifty थोड़ा बहुत स्टेबलाइज हो गया, बैंक Nifty के अंदर डेफिनेटली हाई लेवल से एक फॉल आया है, बट वो एक स्टेबलाइज हो गया अपने सपोर्ट लेवल पे जाके इसने क्लोजिंग दी। अब क्या चांसेस हैं, अब हमें अगर कल एक बढ़िया शॉर्ट ट्रेड बनाना है तो हम ये देख सकते हैं अगर Nifty ने गैप अप ओपनिंग दी और वहां से एक सेलिंग प्रेशर आना स्टार्ट हुआ और बैंक Nifty इस लेवल को ब्रेक करता है, तो डेफिनेटली बैंक Nifty के अंदर भी हम लोगों को एक फॉलिंग देखने को मिल सकती है। बट अगर बैंक Nifty इसी रेंज के अंदर रहता है पूरे टाइम और Nifty अपने लोअर लेवल्स के टारगेट को अचीव भी कर लेता है, that means कि वहां पर एक new fresh buy entry level भी इनिशिएट हो सकता है, ठीक है। वाई? क्योंकि ये जो पर्टिकुलर लेवल है, मेरे को लगता है कि ये पर्टिकुलर लेवल बैंक Nifty शायद क्रॉस ना करे, ठीक है। अगर ये लेवल को क्रॉस करता है तो डेफिनेटली हम लोगों को एक बड़ा सेलिंग प्रेशर ऑलमोस्ट हजार बारह सौ का और एक फॉल बैंक Nifty यहां से दिखा सकता है। बट अदरवाइज मैं बैंक Nifty में अभी शॉर्ट साइड पे या लॉन्ग साइड पे ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी नहीं देख रहा जितनी मुझे कंफर्मेशन Nifty के अंदर देखने को मिल रही है, ठीक है। ये Nifty बैंक Nifty की कंफर्मेशन हम लोगों को कल के ट्रेडिंग सेशन पे क्लियरली कंफर्म हो जाएगी कि किस तरफ मार्केट का ट्रेंड है। तब भी मैं एक बार आप लोगों को ऑप्शन डाटा का दिखा देता हूं, उस पर ऑटोमेटिकली हम लोगों को एक अच्छा सेलिंग प्रेशर दिख रहा है बैंक Nifty के अंदर। आप यहाँ देख सकते हैं अभी जो क्लोजिंग देखने को मिल रही है वो, अ, 48,900 पे देखने को मिल रही है और 49,000 पे heavy heavy call writers active हैं, ऑलमोस्ट 9 लाख के कॉल राइटर्स एक्टिव हैं और पुट राइटर्स में ऑलमोस्ट 5 लाख कॉन्ट्रैक्ट्स पुट अनवाइंडिंग देखने को मिल रही है। इसके आगे भी हम लोगों को आप देख सकते हो forty nine two thousand hundred पे देखने को मिल रही है, 300, 400, 500, हर जगह हम लोगों को पुट अनवाइंडिंग देखने को मिल रही है और हैवी हैवी कॉल राइटर्स ऊपर एक्टिव है, ठीक है। सो that means कि ऊपर जाना बैंक Nifty के लिए तो अभी एक बहुत स्ट्रॉन्ग हर्डल बन सकता है, नीचे आने के लिए मार्केट डेफिनेटली दिखा सकता है कि और नीचे ये आ सकता है।
बट वो नीचे का कंफर्मेशन मुझे कल तक चाहिए होगा। मैं इस ऑप्शन डाटा के सिर्फ बेसिस पे ट्रेड नहीं लेना प्रेफर करूंगा, इसलिए हम लोग निफ्टी पे ट्रेड लेना ज्यादा प्रेफर कर सकते हैं, because उस पर दिख भी रहा है चार्ट्स पे और उस पर ऑप्शन डाटा भी दिखा रहा है, ठीक है। अब बात करते हैं कुछ Stocks की। तो सबसे पहला स्टॉक है टिमकेन इंडिया। इसका मैं आप लोगों को वीकली टाइम फ्रेम ओपन करके दिखा देता हूँ। And on a weekly time frame एक बहुत बढ़िया स्टॉक है, आप यहाँ चेक कर सकते हैं। एक मोमेंटम स्टॉक है और बहुत इजीली वे पे, कंटिन्यूस वे पे ऊपर जा रहा है स्टॉक, ठीक है, एक अच्छे कंटिन्यूस वे पे ऊपर जा रहा है। अभी ऑलमोस्ट सात से आठ महीने तक ये एक रेंज बाउंड के अंदर ट्रेड कर रहा है। आप देख सकते हैं एक रेंज सेशन के अंदर ये ट्रेड कर रहा है। एंड I personally think कि अब इसका एक ब्रेकआउट थर्टी फाइव हंड्रेड के ऊपर डेफिनेटली आ सकता है। ये जो एक मोमेंटम आ रहा है, मोमेंटम डेफिनेटली इसका एक ब्रेकआउट लेकर जा सकता है। सो, अगर मैं आता हूँ इसके डेली टाइम फ्रेम के अंदर, सो ना डेली टाइम फ्रेम अगर आपको कोई भी मोमेंटम दिखता है ऑन अ हायर साइड, अगर इसके ऊपर जाना स्टार्ट करता है, थर्टी फोर हंड्रेड के ऊपर भी क्लोज करना स्टार्ट करता है, तो आप कम कम क्वांटिटीज के अंदर इस पर अपनी पोजीशंस एड ऑन करना स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आप सौ शेयर्स बाय करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आफ्टर दिस ब्रेकआउट आप बाय करेगा हैवी क्वांटिटी, बट पांच शेयर दस शेयर इसी रेंज के अंदर आप लोग एड ऑन कर सकते हैं, ठीक है। आफ्टर अ ब्रेकआउट हम लोग और क्वांटिटीज एड ऑन इस पर डेफिनेटली बना सकते हैं। सो ये पर्टिकुलर स्टॉक आप अपनी वॉच लिस्ट के अंदर जरूर ऐड करके रखिएगा। ये स्टॉक बहुत अच्छे ट्रेंड में इजी वे पे ऊपर जा रहा है, ये ना कि एक सिंपल वे पे स्ट्रेट लाइन पे ऊपर जा रहा है। तो I think ये पर्टिकुलर स्टॉक हमें आने वाले टाइम्स पे अच्छे रिटर्न्स दिखा सकता है, जिस तरीके से पास्ट में इसने दिखा रखे हैं, ठीक है। सो इस पे मोमेंटम अच्छा बन सकता है। अब बात करते हैं अपने सेकंड स्टॉक की, that is Motherson Sumi, ठीक है। मदरसन सुमी को अगर हम लोग लेकर आते हैं, let me open a stock, ठीक है, यस, इस पे अगर आप देखेंगे तो ऑन अ मंथली टाइम फ्रेम एक बहुत अच्छा पैटर्न बना हुआ है, बहुत बढ़िया pattern on a monthly time frame बना हुआ है। आप देख सकते हैं कप एंड हैंडल का फॉर्मेशन है और उस कप एंड हैंडल के फॉर्मेशन का एक अच्छी कैंडल के साथ इसने ब्रेकआउट दिया है। अगर आप चेक करेंगे तो जनरली क्या हुआ था, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसने एक इंडिसाइसिव कैंडल दी थी on a monthly time frame, वो भी एक हैवी रेजिस्टेंस जोन पे, बड़े अच्छे रेजिस्टेंस जोन पे। बट उसके बाद उसने एक बढ़िया कैंडल डेवलप करी और बढ़िया कैंडल के बाद अब वो एक मोमेंटम देने की तैयारी कर रहा है, वन थर्टी के रेंज से ऊपर जाना स्टार्ट कर रहा है। I personally think कि ये पर्टिकुलर स्टॉक आने वाले टाइम पे एक अच्छा मोमेंटम दे सकता है। अगर मैं इसका पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम ओपन करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं after a very good breakout, breakout के बाद ये एक रेंज के अंदर ही आ गया। इसने यहाँ से ब्रेकआउट दिया, उस ब्रेकआउट के आसपास ही वो सस्टेन कर रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है। अगर इसका ब्रेकआउट आता है तो डेफिनेटली ये एक अच्छा ब्रेकआउट हो सकता है और ये मदरसन सुमी और अपने हाइस को कंटिन्यू कर सकता है। अगर एक सिंपल रेंज पे भी देखें ना हम लोग इस कितना मिनिमम टारगेट दे देगा। तो जो इसका बॉटम है क्या हैंडल का, ठीक है, और जो इसका टॉप है ऑलमोस्ट बॉटम क्या है सिक्सटी रुपीज का एंड टॉप है वन थर्टी रुपीज का, तो सेवेंटी पॉइंट्स ऑलमोस्ट इजीली, यानी कि दो सौ पॉइंट ये टू हंड्रेड रुपीज का लेवल्स इजीली दिखा सकता है अकॉर्डिंग टू द टारगेट। अगर नहीं भी आता तो फिफ्टी परसेंट भी अगर ये अपने टारगेट को अचीव करता है तो यहाँ से ऑलमोस्ट वन सिक्सटी फाइव रुपीज तक के टारगेट्स भी हमें देखने को मिल सकते हैं। तो ये चीज भी आप जरूर अंडरस्टैंड करके रख सकते हैं। अब बात करते हैं अपने लास्ट स्टॉक की। So our last stock is APL Apollo, ठीक है, ये भी मेरा एक बहुत अच्छा स्टॉक रह चुका है एंड इसका मैं अगर वीकली टाइम फ्रेम ओपन, सबसे पहले आपको वीकली टाइम फ्रेम ओपन करके दिखाता हूँ। सो आप देख सकते हैं मैं आपको Stocks वही दे रहा हूँ जो एक अच्छे ट्रेंड में चल रहे हैं। बाय ऑन डिप्स पे भी ये स्टॉक आपको अच्छा रिजल्ट ही देकर जाता है, चाहे मार्केट फॉल करे चाहे मार्केट ऊपर जाए, अगर आप बाय ऑन डिप्स इस पे बना रहे हो तो जनरली अपना हाई ब्रेक जरूर करेगा, ठीक है। अब यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं इसने क्या करा, मल्टीपल टाइम्स अपने ट्रेंड लाइन को टेस्ट कर रहा है और इसके ऊपर ही सस्टेन कर रहा है, ठीक है। अभी on a daily time frame अगर आप लोग चेक करोगे तो इसने एक बहुत अच्छा cup head and shoulder pattern form करा है और अगर इसका ये ब्रेकआउट देता है सिक्सटीन हंड्रेड, सिक्सटीन हंड्रेड एंड थ्री का अगर ये ब्रेकआउट देता है तो ये जो प्रीवियस हाइस है जो कि ऑलमोस्ट वन फिफ्टी, वन सेवेंटी पॉइंट्स ऊपर है, वो इसको भी टेस्ट कर सकता है और इसके ऊपर भी जा सकता है। सो मेक श्योर आप एपीएल अपोलो को भी अपनी वॉच लिस्ट के अंदर जरूर रखेंगे। ये सारे Stocks ट्रेंडिंग Stocks हैं एंड अगर मोमेंटम इस पे आ रहा है तो वाई नॉट कैप्चर इट, ठीक है। अगर दे रहे हैं तो अगर अभी तक देते आ रहा है तो अभी भी देकर चल सकता है। एक ऐसी बहुत बुरी किस्मत होगी कि आपने जब बाय करा तभी वो ट्रेंड चेंज हो गया, बट ऐसा मुझे नहीं लगता भी होगा। आई थिंक ये रिजल्ट अच्छे दे रहे हैं, ये एक अच्छे फॉर्मेशन के अंदर काम कर रहे हैं तो आपको बढ़िया रिजल्ट दे सकते हैं। सो मेक श्योर आप इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। लेट सेम कि हम लोग वन लाख सब्सक्राइबर्स तक भी क्रॉस कर पाए अगर मैं कंसिस्टेंट रहता हूँ, ठीक है। और मैं डेफिनेटली ट्राई कर रहा हूँ कंसिस्टेंट रहने की। So make sure like this video and कोई भी डाउट्स हो मेक श्योर आप कमेंट सेक्शन पे हमसे पूछ सकते हैं। Have a very good day guys. And एक चीज़ और, एक अगर आप लोगों ने लास्ट तक की वीडियो देखी है तो एक चीज़ मैं पूछना चाहूँगा, कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे ज़रूर बताइएगा, अगर आप लोग जॉब करते हैं as a research, equity research पे या एनालिस्ट पे या इन्वेस्टमेंट बैंक्स पे, जिस पे आप फंडामेंटली मैक्रो इकोनॉमिक्स के बेसिस पे या फंडामेंटली आप Stocks को स्टडी करते हैं उसके बेसिस पे रिपोर्ट्स बनाते हैं, ठीक है। अगर आप लोगों को ये काम आता है तो आप डेफिनेटली मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, हम लोग कनेक्ट करते हैं। कुछ मेरे भी डाउट्स हैं जो मैंने सोचा आप लोगों से पूछ लिया जाएंगे अगर आपको आता होगा, एंड मिक्स करके हम लोग एक वीडियो भी बनाने की कोशिश करते हैं जिसपे हम एक डेडिकेटेड स्टॉक के बारे में रिसर्च करेंगे एंड वो आप लोगों के सामने प्रेजेंट भी करेंगे। Have a very good day guys, मैं आपसे मिलता हूँ कल के वीडियो में।